जय हिंद। आज हम लोग पढ़ेंगे passive voice of future perfect tense का इंटेरोगेटिव सेंटेंस। जैसे कि हमने कल बताया था, कल के वीडियो में हमने बताया था कि जो है future perfect tense का Passive Voice कैसे बनाते हैं, उसका अफर्मेटिव और निगेटिव बताया था। लेकिन आज हम लोग इंटेरोगेटिव सेंटेंस पढ़ेंगे और आप यहाँ पे फार्मूला देख सकते हैं और जो है दो स्ट्रक्चर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। एक यहाँ पे जो है सिंगल क्रिया दिखाई दे रहा है और एक यहाँ पे डबल क्रिया दिखाई दे रहा है। यहाँ पे भी क्रिया और यहाँ पे भी। तो दोनों का जो है Passive Voice कैसे बनेगा, दोनों का रूल जो हमारे पास बेहतरीन तरीके से रूल है, दोनों का स्ट्रक्चर बहुत बेहतरीन है। आइए हम समझते हैं। तो यहाँ पे कह रहा है कि विल या शैल सबसे पहले, उसके बाद सब्जेक्ट, फिर हैव। तो देखिए जब एक क्रिया आता है तो यहाँ पे विल या शैल, उसके बाद से सब्जेक्ट है क्रिया के थर्ड फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट। आपको पता है कि आई और वी के साथ जो है शैल का प्रयोग होता है, बाकी कोई भी सब्जेक्ट हो आ, विल का प्रयोग होता है। केवल आई और वी के साथ जो है शैल का प्रयोग होता है, बाकी कोई भी सब्जेक्ट हो आ, शैल का प्रयोग, विल का प्रयोग होता है। दूसरा स्ट्रक्चर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि विल या शैल, उसके बाद से यहाँ पे सब्जेक्ट हैव क्रिया के थर्ड फॉर्म ऑब्जेक्ट, उसके बाद से बिफोर यहाँ पे आ रहा है यानी बीच में पहले आता है, उसके बाद सब्जेक्ट क्रिया के फर्स्ट फॉर्म यस या यस, उसके बाद ऑब्जेक्ट। यानी समझिए यहाँ पे ये टोटल जो है यहाँ से रूल, बिफोर के बाद जो रूल आप देख रहे हैं, स्ट्रक्चर देख रहे हैं, यह आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का रूल है। और आपको पता है कि ही सी इट और सिंगुलर सब्जेक्ट आता है तो भी वन में यस या ई एस का प्रयोग करते हैं, अन्यथा आई वी यू दे दीज और प्लूरल सब्जेक्ट यानी बहुवचन का सब्जेक्ट आता है तो क्रिया के फर्स्ट फॉर्म में यस या यस का प्रयोग नहीं होता है। यह आपको पता है और कल के वीडियो में पूरा बेहतरीन तरीके से हमने समझाया था इसको, आप एक बार जरूर देखिएगा। आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आई बटन पे लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए Passive Voice का फार्मूला क्या दे रहा है। सबसे पहले तो हम बना करके इसको समझते हैं। कह रहा है will he have called us, यानी क्या वह हमें बुला चुका होगा, क्या वह हमें बुला चुका होगा। यही हमारा Passive Voice का जो है हिंदी अनुवाद निकल रहा है, यानी Active Voice का, क्या वह हमें बुला चुका होगा। यानी विल या शैल आपका पहले आता है तो हम कैसे बनाते हैं, तो सिंगल क्रिया आ रहा है कॉल्ड, तो इस स्ट्रक्चर का आप यहाँ पे देख सकते हैं, सेम इसी स्ट्रक्चर से मिल रहा है। यहाँ पे विल देख रहे हैं आप और यहाँ पे सब्जेक्ट दिखाई दे रहा है, हैव दिखाई दे रहा है, क्रिया के थर्ड फॉर्म, उसके बाद से ऑब्जेक्ट और क्वेश्चन मार्क भी। यानी इससे स्पष्ट हो रहा है कि यह जो है future perfect tense का इंटरोगेटिव सेंटेंस है। इसको Passive Voice में कैसे चेंज करना है, तो आइए हम चलते हैं स्ट्रक्चर की तरफ। यहाँ पे कह रहा है कि विल या शैल का प्रयोग करना है, तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि आपका विल या शैल सब्जेक्ट हैव क्रिया के थर्ड फॉर्म ये हो गया ऑब्जेक्ट, ये अस हमारा क्या हो गया ऑब्जेक्ट हो गया। ऑब्जेक्ट जो भी रहेगा सब्जेक्ट के स्थान पे जाएगा, उसी के अनुसार आपको विल या शैल का प्रयोग करना है। अब इसको आप भूल जाइएगा, इसके अनुसार विल या शैल का प्रयोग नहीं होगा। तो अस हमारा सब्जेक्ट के स्थान पे जाएगा तो क्या होगा विल, और विल के साथ किसका प्रयोग होता है शैल का प्रयोग, तो ये हो गया हमारा शैल, उसके बाद से सब्जेक्ट ऑफ ऑब्जेक्ट, यानी जो भी आपका ऑब्जेक्ट है सब्जेक्ट के स्थान पे गया, तो ये हो गया वी।
उसके बाद से कह रहा है हैव बिन, आपका अभी तक हैव था लेकिन अब हो गया हैव बिन, यानी हैव बिन और फिर क्रिया की थर्ड फॉर्म, यानी इसी स्ट्रक्चर से देख करके आपको लिख देना है कार्ड, यानी क्रिया की थर्ड फॉर्म। उसके बाद से आपका यहाँ पे देखिए बाय, उसके बाद से आपका बाय और फिर ऑब्जेक्ट ऑफ सब्जेक्ट, यानी जो भी सब्जेक्ट है, जो भी सब्जेक्ट है इसको ऑब्जेक्ट के स्थान पे लिख देना है। तो ये आपका सब्जेक्ट है ही, अगर ऑब्जेक्ट के स्थान पे जाएगा तो हो जाएगा हिम, यानी चेंज हो जाएगा, ही को हम कन्वर्ट करेंगे बाय हिम में। तो ये आपका पहला स्ट्रक्चर था। उम्मीद है कि पहला स्ट्रक्चर आपको समझ में आया होगा। इस बात को ध्यान रखिएगा। तो विल या शैल का प्रयोग जो भी ऑब्जेक्ट रहेगा सब्जेक्ट के स्थान पर जाएगा, उसी के अनुसार यहाँ पे प्रयोग होगा। उसके बाद से हैव बिन और फिर जो है क्रिया की थर्ड फॉर्म बाय लगाकर जो भी ऑब्जेक्ट रहेगा सब्जेक्ट रहेगा, ऑब्जेक्ट के स्थान पे लिखेंगे और कन्वर्ट कर देंगे। इसका वीडियो बहुत पहले हम बनाए थे, लगभग एक महीना हो गया इसका वीडियो, एक महीना नहीं लगभग बीस बाईस दिन हो गया इसका वीडियो हमने बनाया था। दूसरा यहाँ पे करा why will you have done the work before he comes. अब देखिए ये यहाँ पे जो है यहाँ तक जो है पूरा स्ट्रक्चर इससे मिल रहा है, कैसे मैच कर रहा है बता रहा हूँ। ये हमारा आपका क्वेश्चन वर्ड आ रहा है, तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, क्वेश्चन वर्ड लगा देना है, क्वेश्चन वर्ड लगा देना है। अगर इस तरह से सिंपली यहाँ से भी स्टार्ट होता है, मान लीजिए वाई नहीं रहता है, यहाँ से भी स्टार्ट होता है, तो आप इसी फार्मूले का प्रयोग कर लीजिएगा। अगर क्वेश्चन वर्ड लग गया तो आप यहाँ पे क्वेश्चन वर्ड लगा करके इस स्ट्रक्चर को लिख सकते हैं बिल्कुल आसानी से। तो यहाँ पे देखिए why will you have done the work before he comes, तो ये आपका क्वेश्चन वर्ड, उसके बाद से विल हो गया, फिर यहाँ पे सब्जेक्ट हो गया, उसके बाद से हैव हो गया और क्रिया के थर्ड फॉर्म, ये क्रिया के थर्ड फॉर्म, ऑब्जेक्ट, ये हमारा ऑब्जेक्ट। अब देखिए बिफोर, यहाँ पे बिफोर और सब्जेक्ट ये हो गया, क्रिया के फर्स्ट फॉर्म हो गया और इसमें यस भी लगा हुआ है, कम में यस भी लगा हुआ है, ऑब्जेक्ट नहीं दिया कोई दिक्कत नहीं है, नहीं दिया है तो कोई दिक्कत नहीं है, रहेगा तो ऑब्जेक्ट लिख देंगे। कुल मिला जुला करके इसमें कोई चेंजिंग नहीं होता है, बस इतना आपको ध्यान रखना है। Passive Voice में बनाएंगे आप, पास्ट इंडेफिनिट टेंस का भी यही रूल है, पास्ट परफेक्ट का भी यही रूल है। जब भी पास्ट परफेक्ट बनाएंगे तो उसमें subject plus V two plus subject का प्रयोग हुआ रहता है, उसमें कोई चेंजिंग नहीं होता है, क्योंकि Passive Voice हमें किसका बनाना है, पास्ट फ्यूचर परफेक्ट का बनाना है या पास्ट परफेक्ट का बनाना है, तो हमें Passive Voice में चेंजिंग भी इसी को करना है, इसी को जो है बदलना है। इस प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस से या पास्ट इंडेफिनिट टेंस से हमको कोई लेना देना नहीं है। तो देखिए कह रहा है why will you have done the work, इतना ही हमारा बस इसी का जो है Passive Voice बिफोर और उसके बाद जो भी आ रहा है subject plus V one plus subject, उससे कोई लेना देना हमको नहीं है। तो ये हमारा क्वेश्चन वर्ड। उसके बाद से कह रहा है विल या शैल का प्रयोग, तो the work है, अभी हमने बताया कि आई और वी के बाद से कोई भी सब्जेक्ट हो विल का ही प्रयोग होगा, तो यहाँ पे हो जाएगा विल और तब हो जाएगा the work.
द वर्क, तब होगा हमारा हैव बीन, उसके बाद से हैव बीन, और फिर क्रिया के थर्ड फॉर्म। अब देखिए विल क्वेश्चन वर्ड हमारा यहाँ पे भी जोड़ लेते हैं, क्वेश्चन वर्ड और प्लस विल या शैल, तो ये क्वेश्चन वर्ड उसके बाद से विल, और फिर हो गया सब्जेक्ट ऑफ ऑब्जेक्ट, यानी जो भी ऑब्जेक्ट था हमने सब्जेक्ट के स्थान पर रख दिया, उसके बाद से हैव बीन, ये हो गया हैव बीन। फिर करें क्रिया के थर्ड फॉर्म, क्रिया के थर्ड फॉर्म यही डन हो जाएगा। उसके बाद से आपको क्या करना है, बाई का, आ, बाई का प्रयोग करना है फार्मूले से। ये हो गया हमारा बाई ऑब्जेक्ट ऑफ सब्जेक्ट, यानी जो भी सब्जेक्ट है यू है, ऑब्जेक्ट के स्थान पर लाएंगे तो इसमें भी यू का यू रहता है, इसमें कोई चेंजिंग नहीं होता है। फिर आपको यही लिख देना है बिफोर ही कम्स, इससे हमको कोई लेना देना नहीं है। इसी तरह से अगर कोई पूछ दे कि डॉक्टर के आने से पहले मरीज मर चुका था, मर चुका होगा, या क्या डॉक्टर के आने से पहले मरीज मर चुका होगा, इसका भी आप अंग्रेजी अनुवाद करिए और इसी फार्मूले पर Passive Voice बनाइए। इसके आगे क्या जुट जाएगा, केवल ये आप रूल जोड़ दीजिएगा, सेम का सेम रहेगा, कोई चेंजिंग नहीं होगा। यानी इसमें कोई बिफोर के बाद और बिफोर के बाद से जो भी आपका जो है subject plus V one plus subject आ रहा है, इसमें कोई चेंजिंग नहीं होने वाला है। केवल future perfect tense का ही Passive Voice बनेगा, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का Passive Voice नहीं बनेगा। बात करते हैं तीसरा, इसमें बिना ऑब्जेक्ट की बात कर रहा है। देखिए बिना ऑब्जेक्ट यहाँ पे देखिए कोई ऑब्जेक्ट नहीं दिया, फिर भी हम Passive Voice बनाएंगे, बिल्कुल आसानी से बनाएंगे। और देखिए कैसे हम बना रहे हैं, समझने का प्रयास करिएगा। कह रहा है what will he have done by now, what will he have done by now, यानी अब तक तुम्हारे द्वारा क्या किया जा, यानी अब तक तुम क्या कर चुके होगे, समझिए अब तक वह क्या कर चुका होगा, सॉरी अब तक वह क्या कर चुका होगा ही का प्रयोग हुआ। ये बाई आप देख रहे हैं ना, ये बाई का प्रयोग नाव के लिए यानी समय के लिए प्रयोग किया गया है। इस बाई का नाव, बाई का प्रयोग जो है नाव के लिए प्रयोग किया गया है, लेकिन हमको Passive Voice में भी बाई का प्रयोग करना है। कैसे, देखिए ये क्वेश्चन वर्ड है तो क्वेश्चन वर्ड व्हाट, ये हो गया क्वेश्चन वर्ड। उसके बाद विल या शैल, तो देखिए आप ये इधर जा रहा है लेकिन इसमें कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, ये हमारा विल या शैल, सब्जेक्ट हैव क्रिया के थर्ड फॉर्म, ये अदर वर्ड में चला जाएगा, ऑब्जेक्ट नहीं है। इस बात को ध्यान रखिएगा, अदर वर्ड में चला जाएगा, ऑब्जेक्ट नहीं है। तो हमें क्या करना है, what will have been, will have been, और फिर हो जाएगा क्रिया के third form. Subject of object जब नहीं दिया है तो आप डायरेक्ट कहाँ आएंगे, विल के बाद से आ जाएंगे हैव बिन पे, उसके बाद से क्रिया के थर्ड फॉर्म यहाँ पे हो जाएगा आपका डन, डन। और उसके बाद से देखिए बाई का प्रयोग करना है और ही है तो ही को जो है आप ऑब्जेक्ट के रूप में लिखेंगे तो हिम। और फिर देखिए आपका बच रहा है ऑब्जेक्ट ऑफ सब्जेक्ट, तो इससे कोई लेना देना हमको नहीं, हमारा बच रहा है बाय नाउ, ये सेम का सेम लिख देंगे। ये हो जाएगा आपका Passive Voice.
और अंत में क्वेश्चन मार्क लगाना मत भूलिएगा। तो ये था जो है आज का वीडियो और उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। बाकी आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, देख सकते हैं और बिल्कुल आसानी से देखिएगा। कहीं भी आपको दिक्कत होता है तुरंत कमेंट करिए, आपको जो है अगले वीडियो में इसका जो है आंसर बता दिया जाएगा। तो उम्मीद है कि आज आपको समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।